नमस्ते दोस्तों, मैं अंकुर आर्य आप सबका स्वागत करता हूं आपके अपने YouTube चैनल सत्य सनातन में। और आज का मुद्दा जो है वो बेहद गंभीर है। ये एक सामाजिक बुराई के तौर पर समाज में खड़ा हो चुका है। मैं आप सबसे हाथ जोड़कर ये विनती करना चाहूँगा कि इस वीडियो को अंत तक ज़रूर देखें और इसमें जो भी मुद्दे उठाए जा रहे हैं और जो जवाब दिए जा रहे हैं वो आप लोगों के लिए, राष्ट्रवादी सभी लोगों के लिए बहुत ज़रूरी हैं। वीडियो लंबा हो जाए तो उसकी चिंता मत करना, मुझे कमेंट्स में आकर भी लोग कहते हैं। तो अब हम शुरू कर रहे हैं आज का मुद्दा कि आज का हमारा विषय क्या है। आज का हमारा विषय है बामसेफ मूल निवासी संगठन और जय भीम जय मीम के नारे को दम देने वाले वो छद्म लोग जो केवल और केवल अपनी राजनीति चमकाने के लिए पूरे हिंदुस्तान को आगामी आम चुनाव में एक बहुत गहरी गर्त में धकेलने जा रहे हैं और जिसका परिणाम हम और आप तथा हमारी आने वाली पीढ़ियों को बहुत बुरा झेलना पड़ेगा। और ये जो वीडियो है वो ख़ास तौर पर हमारे जो प्रबुद्ध जन हैं और जो हमारे दलित वर्ग के लोग हैं उनके लिए ख़ास तौर पर बनाया जा रहा है। तो इस वीडियो में हम सबसे पहला जो मुद्दा उठा रहे हैं वो ये है कि मेरी अभी एक दलित चिंतक राजीव रंजन नाम के एक व्यक्ति हैं, उनसे मेरी बातचीत हुई और मैंने उस बातचीत में उनके मुंह से जो सुना, उन्होंने यही कहा कि दलितों के ऊपर लगातार अत्याचार होता रहा है, दलितों को हमेशा ही पीछे धकेला गया और यूरेशियन ब्राह्मणवाद को वो हमेशा से ही कोसते रहते हैं। श्री राम को गाली देना, भगवान शिव को गाली देना, श्री कृष्ण को गाली देना, यानी कि जितने भी हमारे जो आदि पुरुष हुए हैं, यानी कि जिनके विषय में हम भी प्रत्यक्षतः नहीं जानते हैं, उन चीज़ों को उठाकर यहाँ लाया जाता है। और हमारे ख़ास तौर पर जो ब्राह्मण वर्ग के लोग हैं, जो जातिगत ब्राह्मण लोग हैं, वो ना तो कभी मनुस्मृति का ही बचाव करते हैं और ना ही कभी ये यूरेशियन पद्धति का ही बचाव करते हैं। आखिरकार कहीं ना कहीं लड़ भिड़ कर फिर भी आर्य समाज को सामने आना पड़ता है। इसलिए मैं जातिवादी ब्राह्मणवाद को इससे साइड करते हुए अपने सभी विद्वान जनों को, क्योंकि हमारे वेदों के अनुसार विद्वान जनों को ही ब्राह्मण कहा जाता है, भले ही वो अंबेडकर साहब रहे हों, ज्योतिबा फुले रहे हों, संभाजी रहे हों या कोई भी जो भी दलित वर्ग से हों, वो सभी के सभी ब्राह्मण अर्थात विद्वान लोग हैं। यदि दलित वर्ग के लोग अपने आप को ब्राह्मण अथवा विद्वान कहलाना पसंद ना करते हों तो भी हमें कोई गुरेज नहीं है। बात आती है इस विषय की कि वो ब्राह्मण जिसके खिलाफ आप कैंपेन चलाकर, जिसके खिलाफ आप जहर उगलकर, झूठी बातें फैलाकर उस ब्राह्मणवाद के खिलाफ लड़ रहे हैं, पहले उस ब्राह्मणवाद को आप डिक्लेयर करते। आपने कहा कि जो भी यूरेशियन है, जो भी यूरेशियन कंट्रीज से भारत में है, वो सभी ब्राह्मणवाद के लोग हैं, मनुस्मृति के पोषक हैं, मनु सिद्धांत के पोषक हैं और दलित वर्ग के शोषक हैं उनको दलन करने का उन्होंने कार्य किया है। तो मैं आपको एक छोटी सी बात बताना चाहता हूं जो मेरे दलित वर्ग के भाई भी सुने और जिनकी उनके साथ में लगातार बातचीत होती रहती है वो भी इन पॉइंट्स को सुने कि क्या जब मायावती जी की सरकार थी और उस समय जितने भी दलित वर्ग के लोगों के ऊपर अत्याचार हुए तो मायावती को आप किस कैटेगरी में रखेंगे, और मायावती के समय में मायावती के ही लोगों के ऊपर जब अत्याचार हुआ तो उस अत्याचार को आप कौन से अत्याचार में रखेंगे? यानी कि आपको यहाँ पर डेफिनेशन देनी पड़ेगी कि एक गुड अत्याचार है, एक बैड अत्याचार है। जब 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 दलित वर्ग के शासकों के अंतर्गत दलित लोगों पर कोई अत्याचार होता है तो उसको आप मेरे हिसाब से गुड अत्याचार अर्थात अच्छे अत्याचार की कैटेगरी में रख दीजिए, और जितने भी गैर दलित शासक हुए हैं उनके समय काल में जितने भी दलितों के ऊपर अत्याचार हुए हैं उसको आप बैड अत्याचार में रख दीजिए, आपकी पोल यहीं पर खुल जाएगी। दूसरी सबसे बड़ी चीज़ कि जब मायावती जी की सरकार बनी और जब ये सारे के सारे दलित चिंतक, ये वामन मेश्राम, बामसेफ वगैरह मूल निवासी सब के सब पूरी तरीके से शांत थे, तो उस समय मैं इनसे पूछना चाहता हूं कि वो मायावती की सरकार जितनी बार भी बनी वो किन के दमखम पर बनी। मैं पूरा का पूरा डेटा आपके सामने लेकर आया हूं, अगर मुझे झूठा साबित करना है तो उससे पहले जस्ट दो मिनट पहले आपको गूगल सर्च करना पड़ेगा। गूगल पे भी सारे डेटाज पड़े हुए हैं, अगर आप बहुत बड़े विद्वान हैं तो निर्वाचन आयोग से भी उसकी जानकारी ले सकते हैं। हम बात कर रहे हैं 2002 की। 2002 में मायावती जी के तिरालीस, फोर्टी थ्री स्टैंडिंग ब्राह्मण एमएलएस थे, जिनमें कि बहुत सारे मंत्री भी थे। 2007 में उन स्टैंडिंग 43 में से तकरीबन 20 जीत कर आए थे और जो उम्मीदवार बनाए गए थे वो अप्रोक्सीमेटली 75 बनाए गए थे। इससे ऊपर चलते हैं 2012 में जब मायावती हार गई थी, तब भी उन्होंने 74 ब्राह्मण को, 33 ठाकुर और 10 तकरीबन कायस्थ लोगों को टिकट्स दिए थे। अब आप भी जानते हैं कि उन्होंने कितने दलित लोगों को टिकट दिया था। फिर 2017 में आते हैं तो उन्होंने तकरीबन तकरीबन 115 अपर कास्ट के लोगों को, जिसमें कि ब्राह्मण ठाकुर दोनों आते हैं, उनको टिकट दिया था। अब मुझे एक बात बताइए कि जब 2017 से पहले पहले सारे ब्राह्मण, सारे क्षत्रिय, सब के सब मायावती जी के चरणों में पड़े हुए थे, तब तलक दलितों के ऊपर कोई अत्याचार नहीं हो रहा था, कोई ब्राह्मण यूरेशिया से नहीं आया था, क्योंकि आपकी सरकार चलाई जा रही थी। तब वो ब्राह्मण ब्राह्मण नहीं था, तब वो ब्राह्मण आपका शासन करने में सहयोग करता था, एक मनुष्य था, एक प्राणी था। लेकिन जैसे ही आपको शासन से निकालकर बाहर कर दिया गया 2017 में ब्राह्मण और क्षत्रियों ने, इसलिए नहीं क्योंकि उनको मायावती या योगी जी से कोई प्रेम है, क्योंकि योगी जी तो उस टाइम पर कैंडिडेट भी घोषित नहीं हुए थे। मेरे दलित भाइयों को ये बात बहुत ज़्यादा बहकाई जाती है और वो इस बहकावे में आते भी हैं।
कि योगी जी क्योंकि ठाकुर हैं और उनके कारण से सारे के सारे जो ब्राह्मण और क्षत्रिय थे वो योगी जी की तरफ चले गए, ये बात सरासर झूठी है, क्योंकि उस समय पर कैंडिडेट घोषित नहीं हुआ था। और जो मोदी जी हैं, मोदी जी ना ब्राह्मण है ना ठाकुर हैं, वो ओबीसी तबके से आते हैं, उनका यहाँ ब्राह्मणवाद से कोई वास्ता मतलब नहीं है, क्योंकि दलित वर्ग, दलित चिंतक के लोग खुद कहते हैं कि ओबीसी और एससी एसटी को खुद साथ आना चाहिए। इसलिए मोदी जी आपकी खुद की चॉइस है, वो किसी भी ब्राह्मण अर्थात क्षत्रिय की चॉइस नहीं हो सकते हैं। अब मैं आपको एक बात कहना चाहता हूं कि जब मायावती हारी तभी आपको यूरेशियन क्यों याद आया, तभी आपके आंदोलन क्यों जारी हुए, उसी के बाद में शूद्रों की यह हालत क्यों हुई, उसी के बाद में सारे कैंपेन्स क्यों शुरू हुए, ये एक बहुत बड़ा सवाल है जिसको दलित चिंतक के लोगों और हमारे आम दलित भाइयों को सोचना चाहिए और दलित चिंतकों से डिबेट करने वाले हमारे सभी राष्ट्रवादी भाइयों को सोचना चाहिए। आते हैं दूसरे पॉइंट के ऊपर। 2018 के गोरखपुर और फूलपुर की जो सीट की सौदेबाजी हुई है, क्या वो हमारे दलित भाइयों को नहीं पता है? जहां एक और समाजवादी पार्टी को एक ऑक्सीजन सिलेंडर चाहिए था कि हमारे थोड़े एमपीज बढ़ जाएं, वहीं दूसरी ओर मायावती ने सीधे-सीधे सौदेबाजी करी कि मुझे राज्यसभा में आपको भेजना पड़ेगा। राज्यसभा में जाने के लिए, उनको लोकसभा में भेजने के लिए सीधे-सीधे तौर पर ये सौदेबाजी हुई ताकि हमारे परिवारी जन जो आज कहीं ना कहीं सत्ता से बाहर हो चुके हैं, कहीं ना कहीं दलितों की कीमत पर हम अपने बच्चों, अपने परिवारी जनों को वो सोर्स फोर्स, वो सिक्योरिटी, वो लंबी गाड़ी और वो जो धाक होती है वो दे सके। किसकी कीमत पर? आम दलित लोगों की कीमत पर। आज दलित चिंतक चिल्ला रहे हैं कि हमारे दलित भाइयों को ये नहीं मिला, वो नहीं मिला। ये सारी की सारी चीज़ें आपने मायावती से कितनी पूछी? चार बार वो यूपी की मुख्यमंत्री रही हैं और पिछले साठ साल से उन्हीं लोगों की सरकार थी जो अपने आप को दलित लोगों का बहुत बड़ा रहनुमा कहते हैं और जो कहते हैं कि हमने अंबेडकर साहब को विधि मंत्री बनाया था, संविधान लिखने के लिए आगे बढ़ाया था। थर्ड पॉइंट पर मैं आना चाहता हूं कि समाजवादी पार्टी जहां सबसे ज़्यादा दलित विरोधी पार्टी रही है और उनके लोगों ने दलितों को बहुत ज़्यादा उनके ऊपर शोषण किया, उनके ऊपर अत्याचार किया, जिनकी एफ I Rs भी बहुत तादाद में अभी तलक चल रही थी, उन लोगों के खिलाफ मायावती जी ने ना जा करके उन्हीं के साथ में हाथ मिलाया। ये सरासर राजनीति है, दलित लोगों की गर्दन पर पैर रखकर आगे बढ़ने की। इसको भी दलित लोगों को समझना चाहिए। अब हम आते हैं बाबा साहब के ऊपर और, और मैं जिस राजीव रंजन साहब की पोस्ट की बात कर रहा हूँ उसी पर एक दलित भाई ने एक अखबार की कटिंग डाली थी कि हमारे अंबेडकर साहब ने अकेले ने पूरा का पूरा संविधान बनाया था। अगर मैं इस बात को मान भी लूँ तो भी अंबेडकर साहब, देखिए अब यहाँ आप अपनी बातों में खुद फंसेंगे और आपको अपने कैडर को बोलना चाहिए कि हमारी जो ट्रेनिंग है ना वो थोड़ा ठीक तरीके से करें, हमको ये झूठ जो है ना वो थोड़े फिल्टर करके बताया करें। अकेले बाबा साहब ने पहली चीज़ तो वो संविधान नहीं लिखा था। दूसरी चीज़, अगर उन्होंने वो लिखा था, जिस ब्राह्मणवाद के खिलाफ आप आज खड़े हुए हो और जिस वर्ण व्यवस्था, जिस मनु संविधान के खिलाफ आप खड़े हुए हो, उसमें क्या था, चार वर्ण थे, ब्राह्मण, क्षत्रिय, वैश्य और शूद्र। तो बाबा साहब ने अलग क्या दिया, उन्होंने ब्राह्मण के नाम पर जनरल कास्ट दिया, उसके बाद में ओबीसी दिया, फिर एससी दिया और फिर एसटी दिया। बाबा साहब ने भी मेरे भाई चार ही दिए हैं। अगर उनको पता था कि जब हम सामाजिक कल्याण के कार्य किस प्रकार से कर सकते हैं और बंद कमरे में बाबा साहब ने खुद संविधान लिखा, तो अब उन्होंने ये अत्याचार उन्होंने जानबूझकर किया। इसका मतलब उन्होंने जानबूझकर दलितों को पीछे हटाने के लिए यह कार्य किया है। इस बात से खैर मैं तो कोई इत्तेफाक नहीं रखता हूं, क्योंकि मुझे पता है कि बाबा साहब ने जो संविधान लिखा था वो पूरी की पूरी पृष्ठभूमि तैयार की थी और उसमें तकरीबन 11 से 13 लोगों की कमेटी थी। लेकिन जो लोग ये तथाकथित कैडर बनाकर और सोशल मीडिया पर झूठ फैलाने के लिए आते हैं, वो लोग वो इतना झूठ फैलाकर कहाँ जाएंगे, ये बात मुझे समझ नहीं आती। क्योंकि जो आम तबका है, जिन दलित लोगों से हमारा सीधे तौर पर सरोकार होता है, वो कहीं ना कहीं आप लोगों की इसी राजनीति के कारण अपने आप को ठगा हुआ महसूस करता है, जो उसने पिछले 1995 से लेकर के 2017 तक किया भी है। इसके बाद मैं अगले पॉइंट पर आता हूँ। बाबा साहब ने बंटवारे के तुरंत बाद ये बात कही थी कि कि बंटवारे के बाद 1947 के बाद जो लोग भारत में बचे हैं वो सभी भारतीय नागरिक हुए और जो पाकिस्तान चले गए हैं वो सभी पाकिस्तानी नागरिक हुए और भारतीय नागरिकों की आने वाली सभी संतानें जितनी भी होंगी वो सभी भारतीय कहलाएंगी और उसी आधार पर हमारा वोटर आईडी कार्ड बना और उसी वोट से सभी ब्राह्मणों ने दलितों की भी सरकार बनाई है, दलितों को प्रधानमंत्री बनाया है, दलितों को यहाँ का राष्ट्रपति बनाया है, दलितों को मुख्यमंत्री बनाया है, दलितों को मंत्री बनाया है, उसी वोटर कार्ड के आधार पर जिसका अधिकार बाबा साहब अंबेडकर ने हम सबको दिया था। अब हम दलित चिंतकों की उस बात को उठाते हैं जहां पर वो कहते हैं कि जितने भी ब्राह्मण लोग हैं वो सारे के सारे यूरेशियन हैं, उनको वापस यूरेशियन हमको भगाना है। हालांकि भारतीय सरकार को इसके ऊपर बड़ा कदम उठाना चाहिए था, लेकिन नहीं उठ रहा है तो हम इसमें कुछ नहीं कर सकते। हम अपने स्तर पर उसका जवाब देना चाहते हैं कि जब वो लोग यूरेशियन हो गए आज की तारीख में, यानी कि आज़ादी के बाद से आज हम पांचवी पीढ़ी छठी पीढ़ी हो, अगर हो चुके और हमको यूरेशिया भगाया जाएगा, तो हमें सिर्फ एक छोटी सी बात पूछनी कि क्या आप वाकई में बाबा साहब अंबेडकर को मानते हैं? नहीं, मैं पूछ रहा हूं कि क्या आप वाकई में बाबा साहब अंबेडकर को मानते हैं? क्या आपने वाकई में बाबा साहब को पढ़ा भी है?
मतलब यार जाहिलियत की कोई हद नहीं है। आज पांचवी छठी पीढ़ी के बाद बाबा साहब को खुद ठोकर मार रहे हो, खुद उनके नियम, खुद उनके कानून, खुद उनके संविधान को तुमने तार तार कर दिया और आज तुम कह रहे हो कि ब्राह्मण सब यूरेशियन है। तो मुझे एक बात बताओ कि मेवाणी ने एक मीटिंग में कहा था कि हमारे दलितों में क्या ब्राह्मणवाद नहीं है, हमारे दलितों में क्या मनुवाद नहीं है, तो यानी कि वो जो ब्राह्मण लोग हैं वो भी यूरेशियन हुए, तो क्या आप उनको भी भगाएंगे? या वोट बैंक की राजनीति के लिए सिर्फ और सिर्फ आपने सब कुछ कम्युनलाइज करना है, जातिवाद पर तोड़ना है और सिर्फ और सिर्फ कुर्सी हथियाना है, दो चार दिन बैठना है और इसको बेचकर निकल लेना है, जैसा कि मायावती जी ने किया था। जनता जागरूक हो रही है, वो सरकार बदलना चाहती है, तो आप उसमें मनुवाद घुसेड़ दो, ब्राह्मणवाद घुसेड़ दो, अंबेडकर को खुद लात मार दो, संविधान के तार तार कर दो, उनकी कोई बात मत मानो। ये कहाँ का न्याय है? मुझे लगता है कि आपको अपने कैडर को फिर से कहना चाहिए कि हमें कुछ अच्छी ट्रेनिंग दें ताकि हम लोगों का कुछ अच्छे से उल्लू बना सकें और जो हमारे दलित वर्ग के लोग हैं जो आज तक दबे कुचले रहे और हमारी सरकारों ने भी उनको दबा कुचला रखा, उनको हम और अच्छे से कुचल सकें, क्योंकि आज का दलित अब बहुत पढ़ लिख चुका है। बाबा साहब ने जो उनके हाथ में हथियार दिया था शिक्षा का, जो हथियार दिया था उनको तर्क वितर्क का, और जो दलितोद्धार का काम किया महर्षि दयानंद सरस्वती जी ने कि तर्क वितर्क के बिना कोई भी चीज़ को स्वीकार मत करना मेरे भाई। ये जो तुम्हारा लाल सलाम, नीला सलाम, पीला सलाम, ये सब कुछ उसके सामने ढेर हो जाने वाला है, क्योंकि यहाँ अब बच्चा बच्चा इंटेलेक्चुअल पैदा होता है, वो आप लोगों की बातों में नहीं आता है। आगे हम बात करते हैं बाबा साहब अंबेडकर के ऊपर ही, जो मूल प्रति है संविधान की, जिसको बाबा साहब अंबेडकर ने तैयार करवाया था। आज मेरे सभी दलित, जितने भी चिंतक वर्ग के लोग, बामसेफ, मूल निवासी और अन्य अन्य प्रकार की आर्मी टार्मी जो खोल कर बैठे हो अपनी दुकानदारी, सब में आग लग जाने वाली है, क्योंकि आज मैं ये खुलासा करने वाला हूं जिससे इन सब के नीचे, पैरों के नीचे की जमीन खिसक जाएगी। और ये, ये जो संदेश है, ये आप सब राष्ट्रवादी भाइयों का कर्तव्य बनता है कि हर एक व्यक्ति तक पहुंचाएं। आज मूल जो प्रति थी संविधान की, उसके मुख पृष्ठ पर क्या है? उसके मुख पृष्ठ पर है, जब आप जिल्द खोलेंगे तो पहले पेज पर है श्री राम की तस्वीर। श्री राम जब लक्ष्मण और सीता के साथ में अयोध्या वापस आ रहे हैं और नीचे सिग्नेचर किसका? अंबेडकर साहब का। अंबेडकर साहब वहां क्या लिखते हैं कि असत्य पर सत्य की जीत हुई, और ये देखिए कि श्री राम ने असत्य को हराया और सत्य को लेकर वो भारत किस प्रकार से लौटे। ये हमारी प्रेरणा है भारतीय संविधान की।
आगे बढ़ते हैं, आगे बढ़कर वो बताते हैं कि आगे किसकी तस्वीर, अर्जुन को उपदेश देते हुए भगवान श्री कृष्ण की तस्वीर कि जहां वो सत्य के मार्ग पर चलने के लिए लोगों को प्रशस्त कर रहे हैं कि सत्य का मार्ग क्या है। आगे चलते हैं तो नटराज की तस्वीर, आगे चलते हैं तो हमारे भारतीय महापुरुषों की तस्वीर। और ये दलित चिंतक क्या कहते हैं कि ये श्री राम और ये श्री कृष्ण, इनके बारे में कितनी गलत गलत बात करते हैं। क्या इनको बाबा साहब अंबेडकर का जरा भी ख्याल नहीं रहता? क्या ये नीला सलाम बोलने वाले, नीला पट्टा अपने गले में डालने वाले, ये लोग जरा सा भी भारतीय संविधान या बाबा साहब अंबेडकर का विचार रखते हैं? उनकी थोड़ी भी चिंता करते हैं? क्या वो उनका थोड़ा भी लिहाज रखते हैं? क्या वो उनका थोड़ा भी सम्मान नहीं रख सकते हैं? और जब बाबा साहब अंबेडकर की बात ही उठ गई है तो हम एक और बात यहाँ से करना चाहेंगे कि जब बाबा साहब अंबेडकर से ये बात पूछी गई कि वेदों की रचना भारत में हुई या कहीं बाहर हुई, तो बाबा साहब अंबेडकर क्योंकि एक पढ़े लिखे व्यक्ति थे और वो इन टटपूंजे गली छाप नीले पट्टे वालों की तरह अनपढ़ जाहिल और समाज को आपस में लड़ाने भिड़ाने का कार्य नहीं करते थे, वो सामाजिक समरसता में विश्वास रखते थे। तो उन्होंने क्या कहा? उन्होंने कहा कि वेद मैंने पढ़े हैं और जो वेदों में जो दर्शन है, जो भौगोलिक संरचनाएं हैं, जिन फसलों का जिक्र किया गया, जिन पशुओं का जिक्र किया गया, वो सारे के सारे तो भारत में मिलते हैं। वो कोई ईरान, मेसोपोटामिया या यूरेशिया में तो नहीं मिलते, वहाँ तो बर्फ जमी रहती है। लेकिन जिन औषधियों का जिक्र मैंने पहले ही कहा, अंबेडकर साहब बहुत तार्किक थे, बहुत पढ़े लिखे इंसान थे, वो विद्वान थे, ये नीले झोला छाप लोगों की तरह जाहिल नहीं थे। वो एक एक बात करते थे बड़ा तर्क के साथ। तो उन्होंने कहा जितनी औषधियां हैं, जितनी नदियां हैं, जितने मौसम हैं, भौगोलिक संरचना है, यहाँ के जितने भी फसल हैं, यहाँ जितने पशु हैं, उन सब का जिक्र वेदों में आया है। अगर वेदों की रचना कहीं बाहर हुई होती तो वहाँ का कुछ तो पुट वेदों में होना चाहिए था, कुछ तो बात वो उसकी होनी चाहिए थी। लेकिन जितने भी ऐतिह्य प्रमाण मिलते हैं, जितने भी शब्द प्रमाण मिलते हैं, जितने भी उनके अनुमान प्रमाण मिलते हैं, सब भारतीय हैं, सारे के सारे भारतीय हैं। तो वेदों की रचना निसंदेह भारत में हुई है। अब मेरे बहुत सारे दलित भाई, मेरे बहुत सारे मासूम दलित संगठन के लोग वीडियो के नीचे आएंगे, कमेंट लिखेंगे, तुम्हें नहीं पता, तुमने संविधान नहीं पढ़ा, तुमने इतिहास नहीं पढ़ा, तुम बाबा साहब को नहीं जानते हो। वारे वाह छद्म दलितों, इस देश को जहां एक सोने का शेर बनाने का सपना बाबा साहब ने देखा, वहां तुम इसको टुकड़े टुकड़े करने में लगे हुए हो। इस बात की चिंता एक केवल मुझे ही नहीं है, पूरे प्रबुद्ध दलित वर्ग को भी है, पूरे प्रबुद्ध पिछड़े समाज को भी है, और हमारे जो प्रबुद्ध मुस्लिम भाई हैं उनको भी है, और जो हमारे देश का जो प्रबुद्ध स्वर्ण वर्ग है उसको भी है। इन प्रश्नों के उत्तर जरा अपने दिल से एकांत में बैठकर पूछना, उनको खोजना, बाबा साहब को दोबारा से पढ़ना, तब जाकर मेरे वीडियो के नीचे कमेंट करना और समझना कि तुम कहाँ पर गलत हो और तुम कहाँ देश को गुमराह करने की कोशिश कर रहे हो। अभी भी अपने मार्ग को छोड़ो और बाबा साहब के बताए हुए मार्ग पर चलो, पढ़ो लिखो, आगे बढ़ो। आज पढ़ा लिखा दलित, आज आगे बढ़ा दलित, आज नेता, मुख्यमंत्री या मंत्री पद पर बैठा दलित भी अपने नीचे वाले दलित शोषित वर्ग को और ज़्यादा शोषित क्यों कर रहा है, उसके ऊपर पहले विचार करो और समझो कि हमारे देश को आगे ले जाने के लिए किन किन महाशक्तियों और किन किन प्रबुद्ध जनों की आवश्यकता है, उनको लेकर आगे बढ़ो। तो मैं सचमुच में मानता हूँ कि बाबा साहब का जो सपनों का भारत था वो एक ना एक दिन ज़रूर बनेगा और उसमें मुझे पूरी आशा है कि आप सभी भटके हुए नौजवानों का, हम सबको, पूरी भारतीय जनसंख्या को ही नहीं अपितु पूरे विश्व को उसका योगदान मिलेगा और आप लोगों के हस्ताक्षर उस महान भारत के इतिहास में ज़रूर कहीं ना कहीं अवश्य ही आएंगे। तो आज की वीडियो में सिर्फ इतना ही। मेरे संग बोलिए सत्य सनातन वैदिक धर्म की जय।